नमस्कार दोस्तों, मैं हूं वेद व्यास और स्वागत करता हूं गाइस मैं आप सभी का आपके अपने YouTube channel technical knowledge experts में। सो गाइस अगर आपका लैपटॉप भी बहुत ही ज़्यादा इंटरनेट डेटा यूज़ कर रहा है और गाइस आपके लैपटॉप में भी विंडोज़ अपडेट बैकग्राउंड में रनिंग है और गाइस बहुत सारा डेटा आपका इंटरनेट यूज़ हो रहा है और आप लैपटॉप में डेटा को अच्छे से नहीं चला पा रहे हैं, नेट अच्छे से यूज़ नहीं कर पा रहे हैं, तो चलिए गाइस आज की इस वीडियो में हम आपके लिए सॉल्यूशन लेकर के आ चुके हैं। तो गाइस स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। सो गाइस सबसे पहले आपको क्या करना है, आपकी जो this PC है इस पर आ जाना है और यहाँ पर आ जाने के बाद गाइस इस पर आपको राइट क्लिक करना है। सो गाइस this PC पर राइट क्लिक करना है। इसके बाद जो मैनेज का ऑप्शन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। तो गाइस ऐसा कुछ इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पर गाइस जो सर्विसेज एंड एप्लीकेशंस का ऑप्शन आपको दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद जो सर्विसेज है इस पर आपको डबल क्लिक करना है और गाइस ऐसा इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब यहाँ से गाइस आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है विंडोज अपडेट। तो गाइस ये देखिए ये है विंडोज अपडेट। तो गाइस आपको चेक कर लेना है कि ये स्टार्टअप टाइप जो है ये डिसेबल्ड है कि नहीं। सो गाइस विंडोज अपडेट में स्टार्टअप टाइप आपका डिसेबल्ड होना चाहिए और इसका स्टेटस जो है ये रनिंग नहीं होना चाहिए। तो गाइस इस पर आप डबल क्लिक करें और यहाँ पर स्टार्टअप टाइप डिसेबल्ड सेलेक्ट कर लें और स्टॉप के बटन पर क्लिक कर दें। इसके बाद गाइस आपको सेटिंग्स को अप्लाई करना है और ओके के बटन पर क्लिक करना है। सो गाइस ऐसी सेटिंग यहाँ पर होनी चाहिए। इसके बाद गाइस इसको हम लोग क्लोज कर देंगे। अब देखिए गाइस अब आपको क्या करना है, वाईफाई पर आ जाना है और वाईफाई पर आ जाने के बाद आपका जो भी वाईफाई नेटवर्क आपने कनेक्ट किया है उसकी प्रॉपर्टीज पर आपको चले जाना है। इस पर हम लोग राइट क्लिक करेंगे और प्रॉपर्टीज पर क्लिक कर देंगे। सो गाइस यहाँ पर आ जाने के बाद अब आपको नीचे आना है और जो मीटर्ड कनेक्शन का ऑप्शन दिख रहा है गाइस इसको आपको ऑन रखना है। ये ऑफ होगा तो आपको इसको ऑन कर देना है। तो चलिए गाइस अब इसको भी हम लोग क्लोज कर देंगे। तो गाइस ये थे हमारे सॉल्यूशन। अगर आपका डेटा बहुत ही ज़्यादा एक्सेसिव डेटा यूज़ हो रहा है आपके लैपटॉप में, तो गाइस जो भी सॉल्यूशन हमने आज इस वीडियो में बताया इस सॉल्यूशन से ज़रूर आपका जो डेटा है वो सेव हो जाएगा। सो गाइस ये थी हमारी आज की वीडियो। ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।